नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। देश में बीते 24 घंटे में तीन लाख सैंतालीस हजार दो सौ चौवन नए कोरोना केस मिले। इस दौरान 703 मरीजों की जान चली गई है। बीते दिन दो लाख इक्यावन हजार सात सौ सतहत्तर लोग रिकवर हुए हैं। इस तरह अब तक ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ साठ लाख अंठावन हजार आठ सौ छह हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक कोविड के एक्टिव केस अब दो मिलियन से ज्यादा हो गए हैं। फिलहाल बीस लाख अठारह हजार आठ सौ पच्चीस एक्टिव केस है। सक्रिय मामलों की दर बढ़कर पांच दशमलव दो तीन प्रतिशत हो गई है। अगर रिकवरी रेट की बात करें तो ये तिरानवे दशमलव पांच शून्य प्रतिशत पर है। कोरोना संक्रमण के गहराते कहर के बीच केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बच्चों और किशोरों को लेकर नई गाइडलाइन जारी की है। बच्चों और 18 साल से कम आयु के किशोरों में कोविड 19 के प्रबंधन के लिए संशोधित व्यापक दिशा निर्देश के तहत अब 18 साल से कम आयु के मरीजों के लिए एंटीवायरल और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की जरूरत नहीं है। ओमिक्रॉन वेरिएंट पर अमेरिकी वैक्सीन फाइजर के मुकाबले रूसी टीका स्पुतनिक वी ज्यादा असरदार है। Gamaleya institute, national research centre of epidemiology and microbiology और इटालियन स्पॉलन जर्नी इंस्टीट्यूट की ज्वाइंट स्टडी में यह खुलासा हुआ है। अमर जवान ज्योति को लेकर जारी विवाद के बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा कि इंडिया गेट पर महान स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। पीएम ने ट्वीट कर कहा कि ऐसे समय में जब पूरा देश नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मना रहा है, मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि ग्रेनाइट से बनी उनकी भव्य प्रतिमा इंडिया गेट पर स्थापित की जाएगी। ये उनके प्रति भारत के ऋणी होने का प्रतीक होगा। कांग्रेस पार्टी ने साफ किया है कि यदि चुनाव बाद जरूरत पड़ी तो उनकी पार्टी गठबंधन सरकार में शामिल हो सकती है। खुद कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने कहा कि पार्टी अपने एजेंडे की शर्त पर ऐसा कर सकती है। यूपी के 20 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी का वादा करते हुए भर्ती विधान जारी करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा है कि चुनाव बाद यदि किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो कांग्रेस गठबंधन सरकार में शामिल हो सकती है। व्हाट्सएप यूजर के लिए बड़ी खुशखबरी है। कंपनी यूजर की चैट्स को सेव करने के लिए बहुत जल्द ही एक खास फीचर लाने वाली है। व्हाट्सएप चैट से जुड़े इस फीचर का दुनिया भर के करोड़ों यूजर को काफी लंबे समय से इंतजार है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के अनुसार व्हाट्सएप आजकल तेजी से व्हाट्सएप चैट्स को एंड्रॉइड से आईओएस पर ट्रांसफर करने वाले फीचर की टेस्टिंग कर रही है। इस फीचर के आने के बाद एंड्रॉइड यूजर अगर नया आईओएस डिवाइस खरीदते हैं तो उन्हें अपने व्हाट्सएप चैट्स को खोलना नहीं पड़ेगा। कांग्रेस की तरफ से यूपी विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र जारी कर दिया गया है। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने यह घोषणा पत्र जारी करते हुए राज्य में सरकार बनने पर 20 लाख सरकारी नौकरियां देने का वादा किया है। इसके अलावा शिक्षा का बजट बढ़ाने, प्लेसमेंट के लिए व्यवस्था करने के भी वादे किए गए हैं। राहुल गांधी ने इस मौके पर कहा कि कांग्रेस बिना नफरत के सबको साथ लेकर चलना चाहती है और हमारा फोकस राज्य के युवाओं को रोजगार देने पर होगा। वहीं भाजपा भी अपने कैंपेन को आज से धार देने की कोशिश में लग गई है। पंजाब में भी विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। राजनीतिक दलों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। सियासत का असर बाजवा परिवार पर भी देखा जा सकता है। बाजवा बंधुओं के घर पर चार झंडे दिखते हैं। उनमें से कांग्रेस और भाजपा दोनों ही दलों के दो दो झंडे फहराते दिखे गए हैं। राहगीर बाजवा बंधुओं के पुश्तैनी घर की छत पर दोनों दलों का झंडा फहराता देख उत्सुकता से भर जाते हैं।
चीन ने जानकारी दी है कि पाकिस्तान में दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में पर फिर से काम शुरू हो रहा है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने कहा है कि पाकिस्तान में दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को लेकर फिर से काम शुरू कर दिया गया है। पाकिस्तान द्वारा आतंकी हमले के पीड़ितों और उनके परिवार को मुआवजा देने के बाद चीन ने यह पुष्टि की है। 4320 मेगावाट का दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट चीन मझोउवा द्वारा वर्ल्ड बैंक के वित्त पोषण के साथ किया जा रहा है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने शुक्रवार को कहा कि राजधानी दिल्ली में अब कोरोना का ग्राफ तेजी से नीचे आ रहा है। दिल्ली में कोविड का पीक जा चुका है और स्थिति नियंत्रण में है। उन्होंने कहा, स्थिति को देखते हुए दिल्ली सरकार ने उपराज्यपाल को पत्र लिखकर वीकेंड कर्फ्यू हटाने, दुकानों के लिए ऑड इवन का नियम खत्म करने और निजी दफ्तरों को पचास प्रतिशत क्षमता के साथ संचालन की अनुमति देने की सिफारिश की गई। सुशांत सिंह राजपूत का दुनिया से जाना पूरे बॉलीवुड के लिए किसी सदमे से कम नहीं था। उनके फैंस सोशल मीडिया पर आज भी उन्हें याद करते रहते हैं और उनके नाम से हैशटैग ट्रेंड करवाते रहते हैं। 21 जनवरी को सुशांत सिंह राजपूत की छत्तीसवीं बर्थ एनिवर्सरी है। इस मौके पर उनकी बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने एक भावुक कर देने वाला वीडियो शेयर किया है। श्वेता सोशल मीडिया पर काफी सक्रिय रहती है और आए दिन सुशांत से जुड़ी तस्वीरें और वीडियोज पोस्ट करती रहती है। दिल्ली के India गेट पर 24 घंटे जलने वाली अमर जवान ज्योति की लौ राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की मशाल के साथ विलीन होने जा रही है। करीब 50 साल बाद ये ज्योति बुझने जा रही है। India गेट पर बने अमर जवान ज्योति की जलते रहने वाली अब लौ 50 साल बाद हमेशा के लिए बुझ जाएगी। अब ये मशाल राष्ट्रीय युद्ध स्मारक यानी नेशनल वॉर मेमोरियल की मशाल के साथ मिला दी जाएगी। शुक्रवार दोपहर एक समारोह में ज्योति का एक हिस्सा India गेट से करीब चार सौ मीटर दूरी पर राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर ले जाया गया। अमर जवान ज्योति को लेकर जारी विवाद के बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी घोषणा की। उन्होंने कहा है कि India गेट पर महान स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। पीएम ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है। हिमालय क्षेत्र में पाए जाने वाला बुरांश का फूल कोरोना वायरस के संक्रमण का इलाज हो सकता है। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित आईआईटी के शोध में यह बात कही गई है। बुरांश का वैज्ञानिक नाम रोडो डेंड्रॉन और बेबियम है। इसके फूल के अर्क का इस्तेमाल पहाड़ पर रहने वाले लोग पीने के लिए करते हैं। इसे जूस के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा और खासतौर पर गर्मियों के सीजन में इसे लोग काफी पसंद करते हैं। अब इसको लेकर वैज्ञानिकों ने एक नया शोध किया है, जिसमें पाया गया है कि बुरांश की पंखुड़ियों के अर्क ने कोविड नाइन्टीन वायरस को बढ़ने से रोका है। दक्षिण एशिया में बढ़ता तापमान और भारी बारिश के कारण महिलाओं पर सबसे ज्यादा मार पड़ी है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण घर में काम करने वाली महिलाओं की आय कम होती जा रही है। एक अध्ययन के मुताबिक ग्लोबल वार्मिंग का दक्षिण एशिया की गरीब महिलाओं की आय पर सीधा असर पड़ा है। तापमान और बारिश बढ़ने के कारण घर से काम करने वाली इन महिलाओं की आय में कमी देखी गई है, क्योंकि उनके काम के घंटे में कमी आ गई है। घर में काम करने वाली महिलाओं के संगठन होमनेट साउथ एशिया ने भारत, नेपाल और बांग्लादेश की दो सौ दो महिलाओं का एक सर्वे करने के बाद एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार की है। संयुक्त राष्ट्र में भारत ने आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में बौद्ध और सिख धर्म के खिलाफ घृणा के साथ साथ हिंदू फोबिया को पहचानने की अपील की है। यूएन में भारत के राजदूत टीएस तिरुमूर्ति ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र के नई वैश्विक आतंकवाद विरोधी राज्य रणनीति में खामियां है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का डंका भारत ही नहीं, दुनिया में भी बज रहा है। उनकी लोकप्रियता लगातार बढ़ रही है। अमेरिकी data intelligence firm Morning Consultant Political Intelligence द्वारा जारी ग्लोबल रेटिंग सर्वे के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी दुनिया के लोकप्रिय नेताओं की सूची के शीर्ष पर है। सर्वेक्षण में पीएम मोदी ने इकहत्तर प्रतिशत की रेटिंग के साथ शीर्ष पर कब्जा किया है। पंजाब विधानसभा चुनाव में संयुक्त किसान मोर्चा और कम्युनिस्ट पार्टियों का गठबंधन मुश्किल में फंसता नज़र आ रहा है। सीपीआई और सीपीआई एमएल लिबरेशन ने एसएसएम के चुनाव चिन्ह पर लड़ने से इनकार कर दिया है। इनका कहना है कि हमारे उम्मीदवार पार्टी के सिंबल पर इलेक्शन में खड़े होंगे। इस गठबंधन के बीच विवाद उम्मीदवारों के चयन पर भी है। देश के कई हिस्सों में शीतलहर का प्रकोप जारी है। इस बीच बारिश की संभावना ने ठंड के बढ़ने के संकेत दे दिए हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने भविष्यवाणी की है कि दिल्ली में आज आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। शाम में हल्की बारिश भी हो सकती है। आपको बता दें कि शहर का अधिकतम तापमान गुरुवार को औसत से दो डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। कोरोना महामारी के शुरुआती दौर में पूरी दुनिया में केरल मॉडल के रूप में प्रशंसा पाने वाला राज्य अब संक्रमण का हॉटस्पॉट बन गया है। पहली और दूसरी लहर के दौरान भी लंबे वक्त तक केरल संक्रमण से पीड़ित रहा था। केरल में गुरुवार को कोरोना संक्रमण की जाँच पॉजिटिविटी दर सैंतीस फ़ीसदी पहुँच गई। स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज का कहना है कि पहली और दूसरी लहर के विपरीत इस बार संक्रमण शुरुआती दौर में ही बहुत तेज़ी से फैल रहा है। उन्होंने कहा कि अगले दो तीन सप्ताह राज्य के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के सोमनाथ मंदिर के पास बने नए सर्किट हाउस का उद्घाटन किया। सर्किट हाउस के उद्घाटन के बाद पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए कार्यक्रम को संबोधित भी किया। पीएम मोदी ने अपने संबोधन की शुरुआत एक श्लोक के साथ की। मोदी ने कहा, भगवान सोमनाथ की आराधना में हमारे शास्त्रों में कहा है कि भक्ति प्रदानाय कृतावंतारम त सोमनाथम शरणम प्रदेप्य, यानी कि भगवान सोमनाथ की कृपा अवतीर्ण होती है, कृपा के भंडार खुल जाते हैं। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल पर्रिकर भाजपा में बने रहेंगे या पार्टी छोड़ देंगे, इसको लेकर सस्पेंस बना हुआ है। हालाँकि ये सस्पेंस आज दोपहर तक दूर हो सकता है। दरअसल उत्पल पर्रिकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान किया है। उत्पल ने कहा है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर गोवा विधानसभा चुनाव को लेकर अपने फैसले के बारे में जानकारी देंगे। जम्मू ज़िले में भी दोपहर दो बजे से सभी गैर ज़रूरी सामान की दुकान बंद होनी थी, लेकिन chamber of commerce and industry Jammu के हस्तक्षेप के बाद जिला प्रशासन ने आज पूरे दिन सभी गैर ज़रूरी सामानों की दुकान भी खोले रखने पर सहमति दे दी है। जम्मू के डिप्टी कमिश्नर अंशुल गर्ग से मिले आश्वासन के बाद चैम्बर ने सभी व्यापारियों से शुक्रवार को पूरा दिन दुकानें खुली रखने और शनिवार, रविवार को सभी गैर ज़रूरी सामान की दुकान बंद करने का आह्वान किया है। सुनील शेट्टी के बेटे अहान शेट्टी ने दो हज़ार इक्कीस में तड़प के साथ बॉलीवुड डेब्यू किया। कोरोना महामारी की अनिश्चितताओं के बीच अहान की पहली फ़िल्म सिनेमाघरों में रिलीज़ हुई थी और बॉक्स ऑफ़िस पर ठाक ठाक प्रदर्शन किया। ठीक ठाक प्रदर्शन करने में कामयाब रही थी। फ़िल्म के लिए आहान को काफ़ी तारीफें मिली थी और उन्हें फ्यूचर स्टार बताया गया, जो दर्शक आहान की डेब्यू फ़िल्म सिनेमाघर में देखने से वंचित रह गए। अब उनके लिए ओटीटी प्लेटफॉर्म पर फ़िल्म देखने का मौका है। अगर आप एग्रीकल्चर के फ़ील्ड में जॉब ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए बेहतर मौका है। उड़ीसा लोक सेवा आयोग ने असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफ़िस के पदों पर नियुक्तियाँ निकाली है। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वो ऑफिशियल वेबसाइट opsc.gov.in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों पर आवेदन की प्रक्रिया अट्ठाईस जनवरी से शुरू होगी। वहीं लास्ट डेट अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस तक चलेगी। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वो आवेदन कर सकते हैं।
अगले 25 वर्षों में यानी दो तक देश के सभी पंचायती राज संस्थान पंचायत के लिए एक दृष्टिकोण अपनाएँगे। पंचायतों के विकास के लिए एक मास्टर प्लान भी तैयार किया जाएगा। इसकी मदद से स्थानीय बुनियादी ढांचे, विकासात्मक आवश्यकता, रोज़गार के अवसर और पंचायतों के संसाधनों को बढ़ावा देने का प्रयास होगा। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने पंचायती राज मंत्रालय द्वारा तैयार किए गए संशोधित ग्रामीण क्षेत्र विकास योजना निर्माण और कार्यान्वयन दिशा निर्देश भी जारी किए हैं। वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर के भव्य बदलाव ने पवित्र शहर में लकड़ी के खिलौना निर्माताओं के जीवन को बदल दिया है। पिछले महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा काशी विश्वनाथ धाम मंदिर परिसर के उद्घाटन के बाद मंदिर के लकड़ी के मॉडल पर्यटकों के साथ साथ स्थानीय लोगों द्वारा भी काफ़ी मांग में है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण के नौ जिलों की पचपन सीटों के लिए शुक्रवार को नामांकन शुरू हो जाएगा। प्रत्याशी ऑनलाइन भी नामांकन प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। मुख्य निर्वाचन अधिकारी अजय शुक्ला ने बताया कि दूसरे चरण में सहारनपुर, बिजनौर, मुरादाबाद, संभल, रामपुर, अमरोहा, बदायूं, बरेली और शाहजहांपुर की पचपन सीटों पर बाईस से अट्ठाईस जनवरी तक नामांकन दाखिल किए जाएँगे। नामांकन पत्रों की जाँच उनतीस जनवरी को होगी। उम्मीदवार इकतीस जनवरी तक नाम वापस ले सकेंगे। गृह मामलों की संसदीय स्थायी समिति के अध्यक्ष आनंद शर्मा ने गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर नफरत फैलाने वाले भाषणों पर अंकुश लगाने के लिए कानून बनाने का आग्रह किया है। लिखे गए पत्र में कहा गया है कि अनुरोध किया जाता है कि गृह सचिव को मुख्य सचिव और डीजीपी को कानून और सुरक्षित व्यवस्था लागू करने के लिए त्वरित और दृढ़ कार्रवाई करने के लिए संवेदनशील बनाने की सलाह दी जाए। रामचरण अभिनीत 2018 की तेलुगु फ़िल्म रंग स्थलम अगले महीने हिंदी में सिनेमाघरों में रिलीज़ होने के लिए पूरी तरह तैयार है। प्रख्यात निर्माता मनीष शाह सिनेमा मालिकों के लिए कुछ राहत लाने और कोविड महामारी के कारण आई परेशानी को समाप्त करने के लिए रिलीज़ की योजना बना रहे हैं। बिहार में कोविड 19 की जारी तीसरी लहर के बीच जारी की गई पाबंदियों को अब 6 फरवरी 2022 तक के लिए जारी कर दिया गया है, जिसकी जानकारी सीएम नीतीश कुमार ने खुद ही बीते दिन ट्वीट करके जारी की है। जिसके बाद अब एक बात साफ़ हो गई है कि बिहार में जितनी भी पाबंदियाँ 21 जनवरी तक लागू की गई थी, कल से यानी कि शनिवार से वो छह फरवरी तक यथावत लागू रहेगी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूज़र ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूज़र का कमेंट हमें अच्छा लगा है, उनके नाम है निकिता शाह, रोहित सिंह, संजीत कुमार, जयप्रकाश कुमार गुप्ता, पवन कुमार, जनार्दन सिंह, अनुज कुमार, सुमन कुमार, अनिता देवी, नीतीश कुमार यादव, जितेंद्र ठाकुर, मनोज कुमार तिवारी, साक्षी भारद्वाज। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार देश भर में जारी कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए क्या केंद्र सरकार को लॉकडाउन जैसे सख्त नियम लगा देने चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।